रुजसमन के आमीर टहसील के अगरिया में विराजित कालिका माता मंदिर में आज नवरात्री का समापन साथ जोरावी सर्जन किया गया कुमावत समाच के जगदीश कुमावत ने बताया कि मंदिर 450 साल पुराना है और चितौड से यहां पर माता जी की आप रूप जोती आई और मंदिर के स्थापना की कुमावत समाच की माता जी का मंदिर विधायक सुरेंड सिंध राठ और के निवाज से कुछी दूरी परिस् पानी की भी कमी नहीं रहती है आज जुआरा विसर्जन में विशाल शुभायात्रा निकाली गई जो डीजे की धुन पर नाजते हुए ताला पर पहुंच विसर्जन किया गया विदा एक्सुरेंट सिंग्राठोड ने काली का माता मंदिर पहुंच कर दर्शन किये इस दौरान कुमावा समाजद्वारा 551 किलो चूर में का भोग लगाया गया वाप्रसाथ वित्रत के कुमावता को मौला में काल का माता जी का मंदिर है वो बहुत पुराने समय से है माता जी चितोर से आई है और हम भी चितोर से आया चाटवाल है और हम चाटवाल सब चितोर से आये और माता जी भी हमारे साथ में माता जी आपदारी है और बहुत पुराना हो गया और तीज क बाइन का दीपक चालू हो जाता है और इतनी करपा है कोई भी कुई शंक्रट आ जावे गाव इकटा होके माता जी बोले पहले एक बार वे चोट्या कटी जी तो माता पानी का दिया जलता है इसके मुख्य कारण किया और माताजी जानती हो तो आप कबसे देख रहे हैं यहां हम तो सब्सक्राइब बुजरुक आदमी वह बोलते रहें अभी मेरा अपने खुद देखने के अभी जल रहा है सामने यह सब